नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे आप सभी के साथ बात करूंगा विप्रो के स्टॉक को लेकर। IT stocks में पिछले कुछ दिनों में अच्छी अट्रैक्शन देखी आपने, अच्छा कहीं ना कहीं मूव देखा है एंड ऐसे में विप्रो को लेकर काफ़ी सवाल हैं और विप्रो को लेकर मैं आप सभी के साथ शेयर करूं तो मेरा व्यू पॉजिटिव है। मैंने भी आप सभी को बाय रिकमेंडेशन दी थी इस स्टॉक पे और मैंने आप सभी से क्लियरली बोला था कि यहाँ पे 412 का एक ऐसा लेवल है जिसको निकालने के बाद स्टॉक आपको डेफिनेटली ऊपर के लेवल्स दिखाएगा और अच्छी खासी मूव देगा। अगर IT stocks की बात करें तो विप्रो ही एक ऐसा स्टॉक है जो कहीं ना कहीं अभी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखाया। अगर मैं बात करूं टेक महिंद्रा की तो कहीं ना कहीं अच्छा दिखता है, ऊपर भी जा रहा है। अगर मैं बात करूं विप्रो की तो वो भी अच्छा दिख रहा है, कहीं ना कहीं वो भी ऊपर जाता हुआ दिख रहा है। इन्फोसिस और टीसीएस में तो ऑलमोस्ट हमारे टारगेट्स डन हो ही चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन दोनों ही स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करना और आप सभी के साथ शेयर करता हूं कि अब क्या करना चाहिए आपको, क्या यहाँ फ्रेश एंट्री भी ले सकते हैं। पहले बाजार को समझने की कोशिश करें तो बाजार में कुछ ज़्यादा मूव नहीं दिख रहा है इंडेक्स लेवल पे, हालांकि पॉजिटिव या नेगेटिव तो अभी दूर दूर तक कुछ दिख ही नहीं रहा है। 13-14 तारीख को फेड की मीटिंग है, उसमें देखते हैं कैसा क्या आता है। बाकी अभी कुछ नेगेटिव दूर दूर तक नहीं है। विप्रो की बात करें तो कंटिन्यू हायर हाइस का चार्ट पे फॉर्मेशन है, एक आध डिप हो सकता है आपको देखने को मिले। इस स्टॉक में मेरा सिंपल सा व्यू है बाय एंड होल्ड का, कोई स्टॉप लॉस नहीं रखना, डिलीवरी में बाय करना है, एफएनओ में बाय नहीं करना है। काफी सारे लोग एफएनओ की जानकारी लेना चाहते हैं जिसके बारे में मैं आप सभी के लिए तैयारी कर रहा हूं और जल्दी आपको पूरी तरीके से अपडेट मिलेगी एफएनओ की सीरीज को लेकर। तो यहाँ पे डिलीवरी में बाय करना है, इसके पीछे का रीजन ये है कि स्टॉक जो निकला है ऊपर में यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, अभी हो सकता है एक डिप आ जाए 406, 404, 408 तक की। तो अगर वो डिप आती है तो वो आपको as a buying opportunity use करनी है। जिसके पास है वो बने रहें और फ्रेश एंट्री लेने के मौके ढूंढें गिरावट में या फिर इन लेवल्स पे, ठीक है। आपके लिए जो फर्स्ट टारगेट स्क्रीन पे चार्ट्स के अकॉर्डिंग निकल के आ रहा है, मैं आपको एग्जैक्ट बताऊं तो लगभग मैंने यहाँ पे 6 महीने का चार्ट अपनी स्क्रीन पे खोला है। स्टॉक में एक लेवल था जो कि टेंथ अक्टूबर को 411 का दिखाया था, वहां से बड़ी गिरावट हुई थी स्टॉक में और स्टॉक ने फ्रेश लो लगाए थे 377 के समथिंग के। तो वो 412 का लेवल स्टॉक ने रिक्लेम कराया और स्टॉक यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। अगला लेवल जो स्क्रीन के लिए आएगा वो आएगा थर्टीन सितंबर का हाई विप्रो का, जो था 422 का। ये मेरा पहला टारगेट है और उसके बाद सीधे 440 रुपीस तक के लेवल्स स्क्रीन पे आते हुए दिखेंगे। विप्रो की बात करें तो यहाँ पे डील विनिंग तो कंटिन्यू हो ही रही है, पार्टनरशिप कंटिन्यू हो ही रही है, प्लस वॉल्यूम्स भी आ रहे हैं बट उतने खास नहीं आ रहे हैं। एक बार वॉल्यूम्स थोड़े ज्यादा आ जाए तो ज्यादा अच्छा लगेगा। अगर मैं आप सभी के साथ कल के सेशन की बात करूं तो अराउंड 58.6 लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, एवरेज वॉल्यूम 68.9 लाख शेयर्स का है। अगर इस शेयर के आपके साथ थोड़े दिनों के कंटिन्यू डिलीवरी और वॉल्यूम शेयर करूं मैं आपको, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। कल के सेशन में जैसा कि मैंने आपको बताया 58.6 लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, इसमें से अराउंड 32.6 लाख शेयर्स डिलीवर्ड होते हुए दिखे, यानी मोर देन 55% की डिलीवरी परसेंटेज है, जो कि इंडिकेट कर रही है कि लोगों का भरोसा बन रहा है स्टॉक में, ऊपर की तरफ जा सकता है स्टॉक। नेक्स्ट अगर 5 दिन के एवरेज की बात करें तो 64 लाख शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है, 48% के डिलीवरी परसेंटेज है। तो डिलीवरी परसेंटेज अच्छी दिख रही है, मोमेंटम बन रहा है, आईटी स्टॉक्स अच्छे दिख रहे हैं। अब आते हैं इन्वेस्टर्स के लिए, तो हो गई ट्रेडिंग की व्यू। इन्वेस्टर्स की बात करें तो ये एक शानदार क्वालिटी स्टॉक है, वैल्यूएशन वाइज बहुत सस्ता, रीजनेबल मिलता है आपको, प्लस लार्जेस्ट आईटी कंपनीज में से एक है, थर्ड फोर्थ लार्जेस्ट IT company है। गिरावट में अगर आप यहां भरोसा नहीं करोगे तो कहां करोगे। जब भी आपको बड़ा पैसा बनाना है तो गिरावट में एवरेज करना और खरीदना आना चाहिए, अदरवाइज आप कभी भी मार्केट का असली फायदा नहीं ले पाओगे। मार्केट में बहुत सारे लोग पूछते हैं मार्केट ऊपर आ गई है क्या हम खरीद सकते हैं, इसका जवाब कभी कोई नहीं दे पाएगा, क्योंकि मार्केट में अगर आप टाइमिंग करने की कोशिश करोगे तो नहीं कर पाओगे। केवल मार्केट में आप स्ट्रेटेजी बनाओ, आप किसी भी लेवल पे क्वालिटी स्टॉक खरीद लो, अगर गिरता है तो और खरीदना है, नहीं गिरता तो हमारे पास है, अच्छी बात है। इस तरीके से चलोगे डेफिनेटली पैसा बनाओगे। स्टॉक की बात करें तो स्टॉक में शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स मैक्सिमम होल्ड करते हैं और अजीम प्रेम जी का अच्छा खासा नाम है, आपको पता है, और मुझे लगता है ये स्टॉक आपके लिए डेफिनेटली आगे चल के प्रॉफिट बना के देगा। स्टॉक के वैल्यूएशन जैसा कि मैंने आपको कहा रीजनेबल है, स्टॉक का return on equity, return on capital दोनों ही अच्छा दिखता है। सेल्स में थोड़ी वीकनेस पड़ी है जिसकी वजह से प्रेशर दिख रहा है। कंपनी का मैनेजमेंट कहता है हो सकता है एक क्वार्टर और हमारे लिए थोड़ा ठंडा हो, लेकिन उसके बाद हम अच्छा परफॉर्म करेंगे। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 20.3% का है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय की बात करें तो 21.1% है। बुक वैल्यू पर शेयर 130 रुपीस की, जिसके सामने 412 रुपीस पे आके ट्रेड कर रहा है। 2,26,000 करोड़ का मार्केट कैप है। 726 का इसने हाई दिखाया है 52 वीक, जिसके सामने अभी आपको 412 पे मिल रहा है। तो ऊपर से काफी अच्छी करेक्शन भी देखिए। पीयर कंपैरिजन जैसे मैंने आपको बताया वैल्यूएशन वाइज सस्ता है। विप्रो आपको 20 के पी पे मिलता है, एचसीएल टेक 22 के पी पे मिलता है, और अगर मैं इसको टेक महिंद्रा से कंपेयर करूं तो 20.51 के पी पे टेक महिंद्रा मिलता है। तो ये आपको among 5 large cap IT stocks के सामने थोड़ा सस्ता ही दिखता है। तो मुझे लगता है शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिए ही मौका है खरीदारी करने का, खरीदें और बने रहें। ये होगी मेरी वीडियो विप्रो के स्टॉक को लेकर। होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.